तो हेलो बच्चों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का अच्छे एवं संपूर्ण शिक्षा देने के एकमात्र स्थान Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, हम बात कर रहे हैं अपने एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के बारे में, जहां पर हम अपने लास्ट क्लास में डिस्कशन कर रहे थे अध्याय पांच। अध्याय पांच अनुपात एवं समानुपात को हमने बहुत बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर लिया है। आज की इस क्लास में मैं आपको यूनिट नंबर दूसरा, जो कि हमारा अध्याय आता है अध्याय छह निर्देशांक ज्यामिति को हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो आ जाइए, बिल्कुल मेरे साथ जुड़ जाना है और आज की सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। देखो, तो हमारा जो मिशन चल रहा था उस मिशन का नाम क्या है, छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा मिशन 2023, जहां पर मैं आप लोगों को कक्षा 10वीं विषय गणित को पढ़ाता हूं। और आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है उस टॉपिक का नाम क्या है, अध्याय 6 निर्देशांक ज्यामिति भाग एक। भाग एक में हम बेसिक कॉन्सेप्टों को समझेंगे, क्विक रिवीजन करेंगे और साथ ही साथ मैं आपको एक नंबर वाले क्वेश्चन के बारे में पढ़ाने वाला हूं। जैसे कि मैंने आपको स्ट्रेटेजी वाली क्लास में बताया था कि इस अध्याय से हमेशा आपको 4 नंबर के क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं, जो दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड रहते हैं। दो जो क्वेश्चन रहेंगे आपके ऑब्जेक्टिव रहेंगे और एक जो क्वेश्चन रहेगा वो आपका व्याख्यात्मक रहेगा, जो 2 नंबर के लिए पूछे जाएंगे। तो टोटल क्वेश्चन रहेंगे 3 और कितने नंबर के लिए रहेंगे, 4 नंबर के लिए रहेंगे। पार्ट एक में हम देखेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट को क्विक रिवीजन करेंगे और साथ ही साथ हम पी वाई क्यूज पर बात करने वाले हैं। इसके सेकंड नंबर का जो पार्ट आएगा वहां पर हम 2 नंबर वाले क्वेश्चन पर बात करेंगे। तो बस आपको 2 वीडियो देखना है और एक वीडियो में, हर एक वीडियो में दो-दो नंबर पक्के हो जाएंगे। तो आज के इस वीडियो को देखने के बाद आपके 2 नंबर बिल्कुल पक्के होने वाले हैं। फिर सेकंड पार्ट में फिर हम 2 नंबर पक्के कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा जो अध्याय है वो हमें 4 अंक देने वाले हैं। चलिए, तो यहां पर मैं डायरेक्टली क्वेश्चन में आने से पहले कुछ आपको बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बताने वाला हूं, जो आगे के आने वाले प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हमारी बहुत ज्यादा हेल्प करने वाली। देखिए, हर एक बातों को बिल्कुल नोट डाउन करते हुए चलना है। पेन और कॉपी बिल्कुल आपके सामने होने चाहिए, खोल के बैठ जाना। जो मैं पढ़ाने वाला, जो मैं बताने वाला हूं उसको नोट डाउन करते हुए चलना है। आ जाओ, देखो, तो मान लो कि ये हमारा समतल है। क्या है? समतल है। अब इस समतल में हम दो रेखा बनाएंगे। क्या बनाएंगे बच्चों? दो रेखा बनाएंगे। चलिए फटाफट मेरे साथ साथ आप लोग भी दो रेखा बनाओ, ठीक है। ये हमारा हुआ क्षैतिज रेखा। क्या हुआ? क्षैतिज रेखा हुआ, ठीक है। ये क्या हुआ हमारा? क्षैतिज रेखा हो चुके। इस क्षैतिज रेखा को हम, इस क्षैतिज रेखा को हम क्षैतिज अक्ष भी कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षैतिज अक्ष भी कहा जाता है। बिल्कुल सर, यहां तक कहानी में क्लियर है। फिर हम इसी के लंबवत एक और, हम इसी के लंबवत एक और रेखा बनाएंगे जो कि है हमारा ऊर्ध्वाधर रेखा, जिसे हम ऊर्ध्वाधर अक्ष भी कहेंगे। क्या कहेंगे? ऊर्ध्वाधर अक्ष भी कहेंगे। देख लो, ये हो गया हमारा ऊर्ध्वाधर अक्ष, ठीक है, बिल्कुल यहां तक की कहानी क्लियर है सर। तो ये क्षैतिज अक्ष हुआ और ये ऊर्ध्वाधर अक्ष हुआ। क्षैतिज अक्ष और ऊर्ध्वाधर अक्ष के कटान बिंदु को हम बोलते हैं मूल बिंदु। क्या बोलते हैं बच्चों? मूल बिंदु बोलते हैं। और मूल बिंदु को हम ओ से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करेंगे? ओ से प्रदर्शित करते हैं। और मूल बिंदु का जो निर्देशांक होता है वो जीरो जीरो होता है। क्या होता है? जीरो जीरो होता है। तो अभी तक हमने क्या क्या जान लिया है कि ये जो क्षैतिज अक्ष है और ये जो ऊर्ध्वाधर अक्ष आपको दिख रहे हैं ना, दोनों के कटान बिंदु को हम बोलते हैं मूल बिंदु, जिसका निर्देशांक होता है zero zero. Most important question, मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है? तो आपका जवाब होना चाहिए कि सर मूल बिंदु का जो निर्देशांक होता है वो जीरो जीरो होता है। बिल्कुल आपका सही जवाब। एक क्वेश्चन यहां से और पूछ लिया जाता है कि जो क्षैतिज अक्ष है और जो ऊर्ध्वाधर अक्ष है वे दोनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत होते हैं। क्या होते हैं? परस्पर लंबवत होते हैं। यहां तक की कहानी हमें सर अच्छे से क्लियर, बिल्कुल। अब देखो यहां पर हमने एक समतल लिया हुआ था, उस समतल में हमने दो रेखा ले ली है, क्षैतिज रेखा और एक ऊर्ध्वाधर रेखा। तो ऐसा करने से हमें क्या मिला, ये जो क्षैतिज रेखा और ये जो ऊर्ध्वाधर रेखा है, इस पूरे समतल को चार बराबर भागों में बांट दिए। कितने? चार बराबर भागों में बांट दिए। तो इन चार बराबर भागों को हम कहते हैं चतुर्थांश। क्या कहते हैं? चतुर्थांश कहते हैं। अब ये हमारा होता है प्रथम चतुर्थांश। क्या होता है? ये हमारा होता है प्रथम चतुर्थांश। देखो मैंने यहां पर लिख दिया प्रथम चतुर्थांश। बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर है। अब ये प्रथम चतुर्थांश हुआ तो बच्चे आप लोग यहां को, इसको, इस वाले पार्ट को द्वितीय चतुर्थांश नहीं कहोगे, इसके विपरीत चलना है, इस साइड आना आपको, तो ये हमारा हो गया द्वितीय चतुर्थांश। क्या बोलेंगे इसको? ये हो गया हमारा द्वितीय चतुर्थांश। बिल्कुल सर, यहां तक की भी कहानी अच्छे से क्लियर है। ये प्रथम चतुर्थांश, ये हमारा हुआ द्वितीय चतुर्थांश। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो हम यहां पर पहुंच चुके जिसे हम बोलेंगे तृतीय चतुर्थांश। क्या बोलेंगे? तृतीय चतुर्थांश बोलेंगे। बिल्कुल सर, ये है तृतीय चतुर्थांश। फिर एक भाग बच चुका है जिसे हम बोलेंगे चतुर्थ चतुर्थांश। क्या हो गया? चतुर्थ चतुर्थांश ये हमारा हो चुका। बिल्कुल सर, ये कहानी पूरी की पूरी हमें क्लियर है। बिल्कुल। तो जब हमने क्षैतिज रेखा और ऊर्ध्वाधर रेखा बनाए तो जो समतल है वो चार बराबर भागों में बढ़ गए, उसे हम क्या कहते हैं? चतुर्थांश कहते हैं। ये प्रथम चतुर्थांश, ये द्वितीय चतुर्थांश, ये हमारा तृतीय चतुर्थांश और ये हमारा हुआ चतुर्थ चतुर्थांश। बिल्कुल सर, जहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर। अब देखो, अब आगे की कहानी सुनो। देखो अब यहां पर आपको दिख रहा है केंद्र। अब केंद्र से अगर हम राइट हैंड साइड की ओर आगे बढ़ते हैं, राइट हैंड साइड की ओर आगे बढ़ते हैं तो जितने भी हमें संख्याएं मिलते हैं ना, वे सभी के सभी धनात्मक मिलते हैं। कैसे मिलते हैं? धनात्मक मिलते हैं। तो ये हो गया दो, ये हो गया तीन और यहां पर आ चुका चार। और इस धनात्मक वाली संख्याओं को, इस अक्ष को हम कहते हैं एक्स अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्स अक्ष कहते हैं। यहां पर मैंने लिख दिया एक्स अक्ष। बोलो यहां तक की कहानी क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है।
अब केंद्र के हम अगर अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में बढ़ते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में बढ़ते हैं तो जो सभी संख्याएं हमें मिलती है वे सभी के सभी ऋणात्मक संख्याएं मिलती है और इसे हम कहते हैं एक्स डैश अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? एक्स डैश अक्ष कहा जाता है। बोलो यहां तक की कहानी क्लियर है क्या? बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी अच्छे से हमें क्लियर है। अब इस केंद्र से अगर हम ऊपर की ओर बढ़ते हैं तो जितने भी संख्याएं मिलेंगी वो फिर से धनात्मक मिलेंगी और इस अक्ष को हम बोलेंगे अब वाई अक्ष। क्या बोलेंगे? वाई अक्ष बोलेंगे। ये हो गया वाई अक्ष। अब इस केंद्र से अगर हम नीचे की ओर जाते हैं तो हमें जितनी भी संख्याएं मिलने वाली है वे सभी ऋणात्मक में मिलने वाली है, जिससे हम कहेंगे वाई डैश अक्ष। क्या बोल देंगे? वाई डैश अक्ष बोल देंगे। बोलो यहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर है क्या सर? बिल्कुल क्लियर है। अब देखो, अब यहां से आपका प्रश्न पूछना स्टार्ट होता है। देखो कैसे आपके एग्जाम में प्रश्न पूछेगा मैं आपको बताता हूं। देखो देखो क्या होता है, आपको यहां पर, आपको यहां पर एक बिंदु दिया जाएगा ए, एक बिंदु दिया गया, क्या दिया गया? ए दिया गया। चलो यहां पर एक बिंदु दिया गया ए, जिसका निर्देशांक मैंने यहां पर लिखा दो और मैंने चलो लिखा तीन। क्या लिखा मैंने? दो और तीन लिखा। तो पहला नंबर का क्वेश्चन यहीं से आ जाएगा कि जो यहां पर बिंदु लिखा गया ए, जिसका निर्देशांक है दो और तीन, इसमें एक अक्ष का निर्देशांक क्या है? तो पहला वाला जो आपको दिख रहा है दो ना, ये एक अक्ष का निर्देशांक होता है और जो दूसरा वाला दिख रहा है तीन, ये आपका वाई अक्ष का निर्देशांक होता है। तो पहला क्वेश्चन मैंने बता दिया कि इसमें एक अक्ष का निर्देशांक क्या है, दो है, और वाई अक्ष का निर्देशांक क्या है, तीन है। बिल्कुल सही जवाब होने वाला है। देखो दूसरा नंबर क्वेश्चन यहां पर, अब यहां पर क्या करेगा, देखो आपको यही बिंदु दिया गया ए जिसका निर्देशांक है दो और तीन, और इसको बोल देगा कि यह कौन से चतुर्थांश में स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर साल पूछा जाता है। आपको एक बिंदु दिया जाएगा और उसके दो निर्देशांक रहेंगे, आपको बताना रहेगा कि यह जो बिंदु है वह कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा। बिल्कुल बता देंगे। देखो अब हमें पता है कि यहां पर जो दो लिखा हुआ है वो धन का दो है और ये एक अक्ष का निर्देशांक होता है। तो हम इधर की ओर चलेंगे कि इधर की ओर चलेंगे? अगर मैं इस साइड चलूंगा तो सभी जो संख्याएं देख लीजिए मुझे ऋणात्मक में मिलती है। हमें यहां पर चाहिए धन का दो, तो धन का दो हमें केंद्र से राइट हैंड साइड की ओर जाना पड़ेगा। हम यहां पर पहुंच चुके, धन दो पर पहुंच चुके। बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर। फिर वाई अक्ष का जो निर्देशांक है वो क्या है, तीन है। क्या है, तीन है। तो यहां पर हम पहुंच चुके ये तीन, ये यहां पर आ चुका तीन। तो इसको मैं आगे की ओर बढ़ाऊंगा और इस दो को मैं आगे की ओर ऐसे बढ़ाऊंगा। तो डॉटेड लाइन से हम दोनों को बढ़ाते हैं। देखो डॉट लाइन से मैं यहाँ पर इन दोनों को मैं बढ़ाने जा रहा हूं। देखो इस प्रकार से ये आगे की ओर निकल जाएगा और ये जो आगे की ओर बढ़ा रहा हूं वो एक अक्ष के समांतर है। अब इसको जब मैं आगे की ओर बढ़ाऊंगा तो ये कैसे बनेगा, ये वाई अक्ष के समांतर हो जाएगा। और देख लीजिए थोड़ा सा अच्छे से मिलाएंगे, एकदम सीधी लाइन मिलने वाली है। ठीक है बच्चों, सीधी लाइन मिलने वाली। आप जब मिलाओगे तो स्केल से मिलाओगे। कैसे मिलाओगे? ये स्केल से। देखो ये यहाँ पर मिल चुका हमें ये बिंदु, और ये जो बिंदु है उसका नाम है ए, जिसका निर्देशांक क्या है, दो और तीन है। अब मुझे आप लोग बताइए कि बच्चों यहाँ पर जो बिंदु लिखा गया था ए, जिसका निर्देशांक दो और तीन है, वह कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा? तो आपका जवाब होना चाहिए कि सर बिल्कुल ये दिख रहा है कि प्रथम चतुर्थांश में। कहां पर है? प्रथम चतुर्थांश में है। ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा, बिल्कुल सही जवाब। ठीक है, चलिए देखो अब इसी क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा बदल रहा हूं। कैसे बदलूंगा? देखो इसी क्वेश्चन को बदल रहा हूं, एक ही जगह चलो मैंने बिंदु ले लिया बी, एक ही जगह मैंने लिया बिंदु बी लिया। अब इसके निर्देशांक में मैंने क्या किया, एक्स अक्ष के निर्देशांक को मैंने ले लिया ऋण दो और वाई अक्ष के निर्देशांक को अभी भी मैंने रखा हुआ धन में तीन। ठीक है, अब यहां पर बोल दिया गया है कि जो बिंदु है बी जिसका निर्देशांक है ऋण दो तीन, यह कौन से चतुर्थांश में स्थित है? तो इसका अब आंसर कैसे बताएंगे? देखो तो एक्स अक्ष का जो निर्देशांक है वो ऋण का दो है। किसका? ऋण का दो है। तो अब हमें इस साइड नहीं चलना है, हमें इस साइड चलना पड़ेगा। ये यहां पर आ चुका मैं ऋण दो पर, मैं ऋण दो पर पहुंच चुका, बिल्कुल सर यहां तक सही है। फिर वाई अक्ष का जो निर्देशांक है वो धन का तीन है। क्या है? धन का तीन है। तो हमें इस साइड चलना पड़ेगा। ये हमारा आ चुका है धन का तीन, यहां पर आ चुका। दोनों को मिलाएंगे तो ये जो लाइन मैं ऐसे मिलाऊंगा, ये ऐसे जाकर मिलने वाला है, ये देखो ये ऐसे जाकर मिलने वाली है, और ये इस तीन को मैं आगे बढ़ाऊंगा एक अक्ष के समांतर, तो ये आगे की ओर यहां पर जाने वाली है। तो इन दोनों का कटान बिंदु हमें यहां पर मिल चुका है। इस बिंदु का नाम क्या है? बी है, जिसका निर्देशांक हमें दिया गया था ऋण दो और तीन। अब मुझे आप लोग बता दो कि यह कौन से चतुर्थांश में स्थित है। तो आपको दिख रहा है कि सर यह द्वितीय चतुर्थांश में स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बस दो सेकंड लगता है इसका आंसर बताने में। दो सेकंड, दो सेकंड में आप किसी भी बिंदु का आप बता सकते हो पोजीशन क्या है, लोकेशन क्या है, कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा। बिल्कुल सही जवाब। चलो अब देखो इसी क्वेश्चन को मैं और बदल रहा हूं, क्या बदलूंगा देखो अब की बार मैं क्या कर रहा हूं, अब मैं बिंदु ले रहा हूं सी। चलो अब मैंने बिंदु लिया हुआ सी, जिसका निर्देशांक चलो मैं यहां पर अब दो को रखा हूं ऋण दो, और यहां पर मैं तीन को भी ले लिया, मैंने ऋण तीन का ले लिया, यानी कि एक्स अक्ष का निर्देशांक मैंने ऋण दो लिया है और वाई अक्ष का भी निर्देशांक मैंने ऋण तीन ले लिया। अब आपका प्रश्न क्या है कि यह जो बिंदु लिखा गया सी जिसका निर्देशांक है ऋण दो ऋण तीन, यह कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा, ये हमें बताना पड़ेगा। बिल्कुल बता देंगे, आ जाओ। देखो तो एक्स अक्ष का जो निर्देशांक है वो ऋण का दो है, तो ऋण का दो यहां पर आएगा, ये यहां पर आ गया ऋण का दो। फिर वाई अक्ष का जो निर्देशांक है वो क्या है, ऋण का तीन है, तो ऊपर की ओर जाएंगे तो धन का तीन मिलता है, तो हमें नीचे की ओर आना पड़ेगा। ये यहां पर पहुंच चुके हम ऋण का तीन, तो इससे मैं आगे की ओर बढ़ाऊंगा एक्स अक्ष के समांतर, कुछ इस प्रकार से मैं इसको आगे की ओर डॉटेड लाइन से बढ़ा दिया, और इसको ऋण दो को भी मैं आगे की ओर बढ़ाऊंगा वाई अक्ष के समांतर। तो हमें यहां पर एक बिंदु मिला है, कटान बिंदु मिला है, जिसका नाम क्या दिया था, सी दिया था, और इसका निर्देशांक क्या है, ऋण दो व ऋण तीन है। तो मुझे बता दो बच्चों, जो बिंदु दिया गया था सी, वह कौन से चतुर्थांश में स्थित है, तो तृतीय चतुर्थांश में स्थित हो जाएगा। बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा और एक नंबर आपको मिल जाएंगे। बिल्कुल चलिए अब इसी क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा और चेंज कर रहा हूं। अब मैंने बिंदु ले लिया डी, चलो अब मैं बिंदु लेने वाला हूं डी को। देखो अब मैं क्या ले रहा हूं, बिंदु ले रहा हूं, चलो डी ले लिया। देखो दूसरे क्लास लेता हूं, बिंदु लिया मैंने डी, जिसके निर्देशांक को मैं क्या कर रहा हूं, मैंने एक्स अक्ष के निर्देशांक को रखा धन दो और वाई अक्ष के निर्देशांक को रखा ऋण का तीन मैंने रखा। अब इसका बताना है हमें पोजीशन लोकेशन बताना है कि यह कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा। बिल्कुल बता देंगे, आ जाओ। देखो तो एक्स अक्ष का जो निर्देशांक है वो धन का दो है, तो धन का दो यहां पर आएगा, ये यहां पर आ चुका, धन का दो हमें यहां पर बिल्कुल सही जवाब मिल चुका। वाई अक्ष का जो निर्देशांक है वो ऋण का तीन है, क्या है बच्चों, ऋण का तीन है, तो ऋण का तीन यहां पर नीचे की ओर आएगा, ये हमें मिल चुका। अब इसको आगे की ओर बढ़ाएंगे एक्स अक्ष के समांतर और इसको हम आगे की ओर बढ़ाएंगे वाई अक्ष के समांतर, तो हमें इन दोनों का कटान बिंदु ये यहां पर मिल चुका, जिसका नाम क्या दिया था, डी दिया था, और जिसका निर्देशांक क्या है दो, फिर ऋण तीन है। अब मुझे बताइए कि जो बिंदु दिया गया था डी, जिसका निर्देशांक दो और ऋण तीन है, वह कौन से चतुर्थांश में होगा? तो बिल्कुल आपका सही जवाब आने वाला है कि सर यह चतुर्थ चतुर्थांश में स्थित होगा। इस प्रकार से आपके दो नंबर पक्के होने वाले हैं, दो नंबर बिल्कुल आपके पक्के होने वाले हैं। इस तरह से इसको पढ़ना, ठीक है। हमने क्विक रिवीजन कर लिया, यहीं से एक क्वेश्चन आने वाला है, बिल्कुल यहीं से क्वेश्चन आने वाला है। एक आपको दिया जाएगा बिंदु, उसके दो निर्देशांक रहेंगे और पूछ लिया जाएगा कि यह कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा। आप इसलिए इसको बता सकते हो बिल्कुल सर, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ना चाहेंगे अपने क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा पहला नंबर का क्वेश्चन। देख लीजिए कि बहुत ज्यादा इजी होने वाला है। मूल बिंदु के निर्देशांक होते भाई, शुरू में मैंने इसी को बताया था कि ये क्षैतिज रेखा और ये जो ऊर्ध्वाधर रेखा है, दोनों के कटान बिंदु को हम क्या कहते हैं, मूल बिंदु कहते हैं, जिसका निर्देशांक मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। क्या लिखा है मैंने, जीरो जीरो लिखा है। और यहाँ पर पूछा क्या है, हमसे पूछ लिया गया है कि मूल बिंदु के निर्देशांक होते हैं। तो किसको नहीं पता, बताओ किसको नहीं पता, सबको पता है कि मूल बिंदु का जो निर्देशांक होता है वो जीरो जीरो होता है। क्या होता है, जीरो जीरो होता है, मतलब कि एक्स का मान भी जीरो और वाई अक्ष का निर्देशांक भी क्या है, जीरो है। ये हमारा सही जवाब हो जाएगा बिल्कुल। एक नंबर आपको मिल जाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट। स्टार लगा के रखना, स्टार लगा के फाइव स्टार, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला क्वेश्चन। चलिए अब हम बढ़ना चाहेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और यह रहा आपका अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, देख लीजिए क्या पूछ लिया है। देखो क्या पूछ लिया है, यहां पर पूछ लिया गया है, बिंदु दिया गया है, उस बिंदु का नाम तो नहीं दिया गया है लेकिन उसके निर्देशांक दे दिया गया है, ऋण चार व सात किस चतुर्थांश में होगा, और ये पूछा गया था छत्तीसगढ़ 2017 सेट सी। इसी प्रकार का question set B, set C, जितने भी सेट दिए जाते हैं सब में पूछा गया था। और ये क्वेश्चन ऐसा जो 2070 में नहीं, 2015, 16, 18, 19, 20, 21, 22 किसी भी सन के बारे में बात कर ले, हमेशा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आपको एक बिंदु दिया जाएगा जिसको दो निर्देशांक रहेंगे और पूछ लिया जाएगा कि यह कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा। तो इसको बना के कैसे, देखो देखो तो फटाफट क्या करेंगे, आप अपने जाएंगे रफ में और रफ में जाते क्या करेंगे, आपको ऐसे दो लाइन ड्रॉ कर लेना है, आपको ग्राफ बनाना है। बिल्कुल, अब देखो यहां पर बोला गया था ऋण चार, तो एक का जो मान है, एक अक्ष का जो मान है वो क्या है, ऋण का चार है। तो ऋण का चार सपोज हमने मान लिया कि यहां पर आ गया, कहां पर आ गया, यहां इधर ही आ गया ना, क्योंकि हम केंद्र से हम राइट हैंड साइड की ओर जाते हैं तो हमें एक अक्ष का जो मान मिलता है वो धन का चार मिलता है। लेकिन यहां पर देखो गलती कर दी हम लोग, गलती कर दिए, एक अक्ष का जो निर्देशांक है वो ऋण का चार है, तो हम धन के चार की ओर नहीं जाएंगे, हमें जाना पड़ेगा ऋण के चार की ओर, यानी कि हमें इस तरफ चलना पड़ेगा। ये यहां पर आ गया ऋण का चार, ध्यान देना है, ध्यान देना इसको ना। देखो फिर y अक्ष का जो निर्देशांक दिया गया है वो क्या है, धन का सात है, और धन का सात ऊपर की ओर आएगा, ये यहां पर आ गया, तो दोनों को हम ऐसे मिला देंगे तो हमें क्या मिला, ये प्रथम होता है, ये द्वितीय होता है सर, और ये तृतीय होता है, और ये बिना किसी देरी के चतुर्थ होता है, चतुर्थ चतुर्थांश। तो हमें कटान बिंदु कहां पर मिला, यहां पर मिला। अब आप लोग बता दो कि यह कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा, तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा सर, जो बिंदु दिया गया है वह द्वितीय चतुर्थांश में होगा। तो दो सेकेंड, दो सेकेंड और आपका एक नंबर पक्का। देख लीजिए ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर बा आपका सही जवाब हो जाएगा कि दिए गए जो बिंदु है वो द्वितीय चतुर्थांश में स्थित होगा। इतना सरल क्वेश्चन आपके एग्जाम में किया जाता है, पता नहीं आपसे क्यों नहीं बनता, बहुत ईजी है, बहुत ज्यादा। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और यह रहा हमारा अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य लिखिए। अब ये ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन नहीं रहा है, हमसे पूछ लिया गया है कि कथन जो लिखा गया है वह सत्य है कि असत्य, और ये पूछा गया है छत्तीसगढ़ 2020 सेट बी में। बिल्कुल, तो देखो क्या क्वेश्चन बोला गया है कि y अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का एक से निर्देशांक शून्य होता है। अब देखो इसका आंसर हमें कैसे बताना, देखो फटाफट मैंने क्या किया, अपने रफ में गया और क्या बना लिया मैंने यहां पर एक दो लाइन, दो लाइन बना लिया, एक क्षैतिज लाइन और एक बना लिया मैंने ऊर्ध्वाधर लाइन। बिल्कुल सर सही जवाब है। देखो ये यहां पर मैंने एरो का निशान लगा दिया, ठीक है, चलो बिल्कुल। अब देखो यहां पर बोला गया था कि जो कोई बिंदु है वह y अक्ष पर स्थित है, y अक्ष पर, यहां पर देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, y अक्ष पर स्थित है, किसी भी चतुर्थांश में स्थित नहीं है, किसी भी चतुर्थांश में स्थित नहीं है, y अक्ष में स्थित है। तो y अक्ष ये पूरा होता है और y अक्ष में यहां पर बोला गया है y अक्ष में, तो y अक्ष पर स्थित है, इसका मतलब ये होता है कि इसमें x का मान शून्य होता है, x अक्ष का जो निर्देशांक होता है वह शून्य होता है। अगर भैया अगर, अगर y का मान मैंने एक ले लिया, अगर, अगर एक अक्ष का निर्देशांक भी मैंने अगर जीरो के अलावा कुछ भी ले लिया, कुछ भी ले लूंगा, तो वह किसी न किसी चतुर्थांश में स्थित हो जाएगा। यहां पर बोल दिया गया है कि y जो अक्ष, y अक्ष पर स्थित है, बिंदु कहां पर स्थित है, y अक्ष पर स्थित है। तो हमेशा अपने दिमाग में गांठ बांध कर रख लेना है कि अगर कोई बिंदु जो है वो y अक्ष में स्थित है तो x अक्ष का निर्देशांक हमेशा क्या होगा, शून्य होगा, जीरो होगा। तो यह दिया गया कथन बिल्कुल सत्य है, क्या है, सत्य हो जाएगा, ये आपका आंसर होना चाहिए। बिल्कुल सर सही कहानी।
अब हम बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा प्रश्न क्रमांक चार, जो कि सेम टाइप का क्वेश्चन है, पूछ लिया गया है, निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य लिखिए। तो छत्तीसगढ़ 2020 सेट सी में पूछा गया है। तो फटाफट क्या करेंगे, देखो यहां पर मैंने बना लिया दो लाइनें, ये क्षैतिज लाइन और ये ऊर्ध्वाधर लाइन, ठीक है। चलो पूछा क्या है, एक अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का y निर्देशांक शून्य होता है। तो बच्चों यहां पर यह कहा गया है कि कोई जो बिंदु है, कोई जो बिंदु है वो कहां पर स्थित है, एक अक्ष में स्थित है। सपोज यहां पर स्थित है, वह किसी भी चतुर्थांश में स्थित नहीं है, एक अक्ष में स्थित है। तो जब कोई बिंदु एक अक्ष में स्थित होता है तो y अक्ष का निर्देशांक हमेशा क्या होता है, शून्य होता है। ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। तो दिया गया जो कथन है बिल्कुल सत्य है, क्या है, सत्य है, यह आपका जवाब होना चाहिए। इस तरह से हम इसको समझ लेंगे। बिल्कुल सर। चलिए अब हम बढ़ना चाहेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर देख लीजिए, प्रश्न क्रमांक पांच, और ये पूछा कब गया, 2019 सेट बी में आया था। इसी प्रकार का क्वेश्चन सेट ए और सेट सी में भी पूछा गया था। तो सब क्वेश्चन को हम नहीं करने वाले, हम कॉन्सेप्ट को सीखने वाले। आ जाइए देखिए, अब यहां पर बोला गया है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, बिल्कुल कर देंगे। आ जाओ, देखो यदि किसी बिंदु के निर्देशांक शून्य पांच है तो यह बिंदु खाली स्थान अक्ष पर स्थित होगा। भाई दिक्कत क्या है, आ जाओ। देखो सबसे पहले आपको अपने रफ में जाना है और ये बना लेना है ग्राफ। मैंने बना लिया, बिल्कुल अच्छे से ग्राफ बना लिया। देखो ये फिर बोला गया है कि बिंदु जो दिया है उसका निर्देशांक क्या है, शून्य और पांच है, शून्य और पांच है, बिल्कुल सर। तो हमें पता है कि जो शून्य लिखा है वो एक्स अक्ष का है और जो पांच लिखा है वो वाई अक्ष का निर्देशांक है। तो एक्स अक्ष का जो निर्देशांक है क्या है, जीरो है। तो जीरो कहां पर आएगा, ये यहां पर आ चुका। कहां पर आ चुका, चलो नए कलर से करते हैं, ये यहां पर आ चुका, बिल्कुल सर। फिर y अक्ष का जो निर्देशांक है वो धन का पांच है, धन का पांच है, तो ये यहां पर आ चुका, सपोज यहां पर आ चुका। तो दोनों को मिलाएंगे तो हमें यहां पर दिख रहा है कि ये जो बिंदु दिया गया था जिसके निर्देशांक शून्य और पांच है वो कौन से अक्ष में स्थित है, तो ये धनात्मक y अक्ष में स्थित है, क्योंकि ये इधर हमारा क्या आता है, y अक्ष आता है, और इधर जो भी हम संख्याएं लिखते हैं वे सभी के सभी क्या से आते हैं, धनात्मक में आते हैं ना। तो यदि किसी बिंदु के निर्देशांक शून्य पांच है तो यह बिंदु खाली स्थान अक्ष पर स्थित होगा, तो धनात्मक, यहां पर आपका सही जवाब क्या होगा, धनात्मक y अक्ष आपका सही जवाब होने वाला है। ये चीज आपको भरना पड़ेगा आपके यहां पर खाली स्थान की जगह, बिल्कुल धनात्मक y अक्ष आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अब हम बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, खूबसूरत सा प्रश्न क्रमांक छह। आ जाइए, चलिए हाँ, तो यहां पर क्या बोला है, अब यहां पर बोल दिया गया है फिर से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चलिए बिना ऑप्शन वाला है, बिल्कुल उड़ा देंगे इस क्वेश्चन को। यदि किसी बिंदु के निर्देशांक, बिंदु का नाम नहीं दिया गया, बस बिंदु का हमें निर्देशांक दे दिया गया है, ऋण चार व शून्य है, तो यह बिंदु खाली स्थान अक्ष पर स्थित होगा। फटाफट बना लो ग्राफ, बना लो ग्राफ, ये बन गया ग्राफ, बन गया। चलो आ जाओ।
तो हमें पता है कि ऋण जो चार लिखा है वो एक्स अक्ष का निर्देशांक है और जो जीरो लिखा है वो वाई अक्ष का निर्देशांक है। बिल्कुल सर सही जवाब है। अब यहां पर बोला गया कि एक्स अक्ष का जो निर्देशांक है ऋण का चार है, तो धन की चार की ओर हमें जाना नहीं है, हम यहां पर पहुंच चुके ऋण के चार। देखो ये हो गया ऋण चार में हम यहां पर पहुंच चुके, एक्स अक्ष पर पहुंच चुके। और वाई अक्ष का जो निर्देशांक है क्या है, जीरो है, तो जीरो यहां पर आता है, सेंटर पर आता है, केंद्र पर आता है। दोनों को मैंने मिला दिया। अब मुझे बताओ बच्चों कि ये जो बिंदु है, यहां पर जो मैं बिंदु मिला, ये जो बिंदु है वह कौन से चतुर्थांश में स्थित होगा? चतुर्थांश में, सॉरी, कौन से अक्ष में? चतुर्थांश में स्थित नहीं होगा, ये अक्ष में स्थित होगा। तो कौन से अक्ष में स्थित होगा? तो देखिए ये इधर की ओर हम बढ़ रहे हैं तो ऋणात्मक मिलता है, और ये कौन सा अक्ष है? एक्स अक्ष का है, तो ऋणात्मक एक्स अक्ष आपका सही जवाब हो जाएगा। यहां पर आपको भर देना है ऋणात्मक, ऋणात्मक एक्स अक्ष, ये क्या हो जाएगा आपका सही जवाब हो जाएगा। इस तरह से आपने उत्तर को आपको दे देना, बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। तो I hope ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब बढ़ते हैं हमने, हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये खत्म खत्म देख लो। तो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन की बात करूं एक नंबर वाले में, तो अभी तक छह प्रकार के ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो छह प्रकार को मैंने करा दिया है, इससे बाहर कुछ भी नहीं आना। मैं ये नहीं कहूंगा, मैं ये नहीं कहूंगा कि यही क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, मैंने आपको कंसेप्ट बता दिया है। अब क्या करेगा वो डाटा चेंज कर दिया जाएगा और आपका क्वेश्चन को सॉल्व करने का मेथड, तरीका बिल्कुल एज इट इज होने वाला है। बहुत ही कम समय में आप इसको सॉल्व कर पाओगे। अगर आज की वीडियो को आपने अच्छे से देखा बच्चों तो आपको बिल्कुल दो में से दो नंबर मिलने वाला है, दो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बिल्कुल सही होने वाला है। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो बिल्कुल अपने दोस्तों तक शेयर करना है, कमेंट करना है और लाइक करना है। हम मिलेंगे इसके पार्ट नंबर टू पर, जहां पर मैं बात करूंगा इसके दो नंबर वाले क्वेश्चन पर, हम डिस्क्रिप्टिव टाइप के क्वेश्चन पर बात करने वाले हैं। तब तक के लिए क्या करेंगे, आज मैंने जो पढ़ाया बिल्कुल अपनी फेयर कॉपी में नोट डाउन करना है और प्रैक्टिस करते रहना है। कोई भी डाउट होगा तो बिल्कुल कमेंट करके पूछ लेना है, मैं उसका उत्तर बिल्कुल देने वाला हूं। तो चलिए हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।